असलामुआलेकुम दोसों आप देख रहे हैं फुली फॉर्वर्वर्ड यूट्यूब चैनल मेरा नाम है आजम और आज की इस वीडियो में जो है कुछ आपके लास्ट वीक के जो है कोशन लूँगा और जिसके आंसर जो है आपको इस वीडियो में मिलेंगे Q&A वीडियो है वीडियो की तरफ जाने से पहले आपको बताना चाहूंगा कि कोर्स आपको जैसे के पता है हमने जो है रेडी कर दिया हुआ है PCP का कोर्स जो जो सीखने के लिए इंट्रस्टेड है यहां पर स्क्रीन पर ही आपको नंबर मिल जाएगा 5000 उसकी फी है और मुकमल जो है PCP का कोर्स मुकमल जो है डिटेल से आप उसको सीख पाएंगे जिसमें आपको जो है डियाग्राम बनाकर मीटर के साथ एक किसे हть कर जी दूषल में हम रिले की जगा सकते हैं बिलको लगा सकते हैं इसके ऊपर मेंगी एक वीडियो में बना हुँ में बना जिसमें पर जो आप रियाइ को रिमूव कर आवटोट युनेंट में जो पावा रिली Aegis लिगा हुए उसको रिमूव करके असानी के साथ उसकी जगा Magnetic Contactor लगा सकते हैं एचली में ये दोनों का काम एक ही है सिरफ देखने भी डिफरेंट है और नाम में थोड़ा सा डिफरेंट है लेकिन दोनों ही Magnetic Contactor की तरहां ही काम करते हैं यहां पर एक बाई कहा रहा है कि सर मैं सौधियार में काम करता हूँ हाँ पर एक cabinet है जो ओन करने के बाद 64 यानि के डिस्प्लेइबर शायद यहीं बहु रहे है 64 64 लिखा हूँ आ जाता है तो क्या प्रोब्लम हो सकती है देखे उसमें हो सकता है कि यह error आ रहा हो error coding होती है जैसे कि E1, E2, F1, F2 इस तरह के जितने भी codes होते हैं यह error code होते हैं हो सकते है उसमें इसके sensor चेक करें इसकी fan motor चेक करें और इसके लावा यह चेक करें कि यह output outdoor unit को निकाल भी रहा है कि नहीं वह magnetic contactor को on करने के लिए अगर नहीं निकाल रहा तो फिर indoor unit की PCB को ही चेक करें इसमें sensor का ही normal forward होता है वैसे आप internet पर सर्च करेंगे तो इसकी detail आपको वहां पर मिल चाहिए अमन परीट सिंग कह रहे हैं कि सर एलजी का AC है जिसकी PCB नहीं हो रही डिस्पले कुछ भी on नहीं हो रहा क्या प्रोब्लम हो सकती है अगर कोई भी AC है किसी भी company का उसका डिस्पले इंडोर ही on नहीं हो रहा तो आपको उसमें indoor unit में ही सबसे पहले में पावर स्प् inverter है इसमें transformer लगा होता है जो 9 इंवर्टर है उसमें वह चैक करने कि वह जो है आगे 12 वोल्ड या 14 जितने भी आगे चाहिए 13 वोल्ड 12 नोर्मल होते हैं वह आगे BCP को दे रहा है कि नहीं transformer का issue भी हो जाता है लेकिन कई बार वह ठीक होता है फिर आगे fuse आ जाता है fuse के और इसके लबाव एक reactor है जो अंड़क्टर है अंड़क्टर कोईल होते हैं उसमें भी इशू आ सकते हैं तो यह सारी चीज़ें जो है मैं PCB कोर्स में बता चुका हूं जो के PCB कोर्स में वीडियो को स्टार्टिंग में बिताया कॉंटक नबर आपको वीडियो को स्टार्टि जाती है तो यह सीरीज में लगी होती है तो आगे करन्ट जाना ही रुक जाता है बंद हो जाता है तो इसलिए आपका एसी डिस्प्ले कुछ भी आन नहीं हो रहा होता तो यह चीज़ें आपको चाहिए आपको चाहिए अबली कह रहे हैं कि सर इन्वर्टर एसी के आउड़ नहीं है तो हो एरर दे दree देगा ऑउड़ तक पोँछेगा है ठीक है तो मुकामल इंड़र-יटर-जाना सब्सक्तियाना हो फिर एक स८्प्रैस्र को आप डाकली नहीं चेक कर सकते मिए इसके लिइए कोई डिवाइश बनाई जाए अगर या तो भी तक डियासे चेर सकत तो जो है इसका inverter AC जो है इसके आउड़र को हम डिर्क नहीं चला सकते हैं जो नोन इनवर्टर है उसको हम इजीली चला सकते हैं अबदुल मनीर कह रहे हैं कि सर दो तर्ण तीन टर्ण AC में R22 गैस जो है वो कितना चार्ज होगा उसको पर डेटेल नहीं लिखी हुए इस्टीकर नहीं लिखा हुआ देखें ऐसे सिट्वेशन में अगर नहीं लिखा हुआ तो फिर आप उसके अंपेर का भी अगर आपको न नहीं है तो फिर आप क्या करेंगे आप उसकी कूलिंग को नोट करेंगे उसमें जो है आपको सक्षेंड डिश्चार्ज से ही पता चल जागा स्टार्टिक में जब आप गैस चार्ज कर रहे होंगे तो डिश्चार्ज बरीक वाले पाइपर जिसे लिकवर लाइन कहते हैं उसे उस पर जो है आइस आएगी और जब आप मज़िए थोड़ी और गैस चार्ज करेंगे तो आइस खतम हो जाएगी ठीक है उसके बाद जो है आपका जब तक रिटर्ण चिल नहीं हो जाते ही तो मलब आपकी गैस कंप्लीट नहीं हुई और जैसे ही रिटर्ण चिल हो ज ले सकता है साड़े बारां भी ले सकता है तो मैक्सिमम 10 से 11 यारा अम्पेर के मैक्सिमम जो है असपास वो अम्पेर लेगा उस दुरान आप देखेंगे रिटर्न भी चिल है और आप भी 11 के आसपास आ गई है तो मतलब आपकी गैस अब्सक्राइब हो चुकी है तो फिर आप इस तरह से यानि के आईटी के साथ ही इसको असानी के साथ गैस को चार्ज कर सकते हैं यहां पर हमसे साथ जुबैर कह रहे हैं कि सर इंवर्टर एसी के इंडोर और आउट्डोर की PCB की मुकमल डियाग्राम बना दे और इसमें जो कि जितने भी कंपोनेंट्स लगे हैं उनकी वर्किंग उनकी टेस्टिंग पर भी वीडियो बना दें बिल्कुर मैंने जो कोर्स है जो चांद बही ने कोर्स बिनाया है तो वो कोर्स जो है उस पे आपको अगर वह पर चैस करना चाते हैं तो यहां पर मैं स्कीन पर नमबर आपको दे दूँगा वीडिया हुआ है तो सकते हैं उसमें मकमल को इसकी डाक्राम बना कर दिखाये गई गई है मुकमल ऑंड ओर बिजिन अट की जो पी यहां उसकी मुकमल डाग्राम बनाई है और उसमें जितने भी पार्ट्स लगए है वह तुकरीबन पार्स जो इतने भी हैं उन सब को आप बाहिर निकाल कर कैसे कर सकते हैं मीटर से और फिर उन पार्ट की भी डायाग्राम एक एक पार्ट को यानि के लेकर हमने असानी के साथ एक्स्प्लेइन वहां पर किया हुआ है तो जो इंट्रेस्टिट है वह पर चाहता है तो वह इसके कोंटेक्ट नबर पर राप्ता करके कोर्स को पर्शेस कर सकता है उसके चोदा एपिसोड है और चोदा एपिसोड आप देखकर आसानी के साथ इसकी जो है बेसिक जितना भी PCP का काम है वह आप सीख सकते हैं ठांस जिदी कह रहे हैं कि सर क्या कंप्रेसर से वैक्यूम करना सही हैं और जो आपका कंप्रेसर है उसकी इतनी पावर नहीं होती कि वह आपको जो है सही प्रोपर वैक्यूम दे सके तो बैस्ट यही है कि आप वैक्यूम मशीन रखें और नॉर्मल हमारे काम के लिए जो है वह आप सिंगल स्टेज का भी अगर वैक्यूम ले ले लेते हैं त तो नॉर्मल एक टन, देट टन, दो टन, असी तक और नॉर्मल रेफ्रिजिटर तक जो है वह बेहतरीन काम करता है इसमें अक्सर लोग पूछते हैं कि सर वैक्यूम कौन सा लेना चाहिए तो आप डवल स्टेज ले ले लेंगे तो वह और भी बेहतर है नहीं तो आप मैंने एक जगा पर 1,2 और 1,4 की पाइपिंग की थी अंडर अब कस्टमर जो है वहाँ पर पोने टन का एसी 0.8 टन का एसी लगवा रहा है उसकी पाइपिंग है 1,2 और 1,1,2 और 3,8 तो क्या मैं वह वाली पाइपिंग ही इसके लिए यूज कर सकता हूँ आगे मैजिक नट लेकिन यहां पर आपको कोई प्रोब्लम नहीं बनेंगे